हेलो एवरीवन, आज की सभा स्टार्ट करते हैं। आज की सभा में यार अपन सीखेंगे कि डॉक्यूमेंटेशन कैसे किया जाता है। ओके, डॉक्यूमेंटेशन यार सबसे पहले सीखते हैं कि होता क्या है, क्यों इम्पोर्टेंट है। अगर तुमने कभी भी कोई भी सॉफ्टवेयर पढ़ा है या कभी भी कोई भी नई टेक्नोलॉजी पढ़ रहे हो तो मोस्टली क्या करते हो, अगर तुमको स्टार्ट करना होता है तो तुम कोई आर्टिकल पढ़ते हो, यूट्यूब वीडियो देखते हो या डायरेक्ट उसके डॉक्यूमेंटेशन में करते हो। जो आर्टिकल भी लिखे गए हैं या जो यूट्यूब वीडियो बनाई गई है वो लोग भी डॉक्यूमेंटेशन से ही पढ़ के सीखते हैं, अदरवाइज वो लोग कभी भी नहीं सीख पाएंगे। कोड कोड बेस पढ़ के तो पूरा समझ के ऐसा तो कोई नहीं करने वाला है ना। अगर तुम कोई एनपीएम मॉड्यूल भी पढ़ते हो तो उसके रीडमी फाइल पढ़ते हो, उसके डॉक्यूमेंटेशन पढ़ते हो, ताकि तुमको पूरा समझ में आ जाए कि इसको कैसे यूज़ करना है, कैसे कैसे एग्जाम्पल्स हैं इसके, अपने केस में कैसे बैठेगा, ऑल those things. तो documentation is the major source of truth, है ना। डॉक्यूमेंटेशन इतना इंपॉर्टेंट है कि it is the major source of truth for any software out there. Okay, documentation यार तीन तरीके का होता है। एक तो होता है तुम्हारा developer to developer documentation. Developer to developer documentation का मतलब ये है कि uh, तुम्हारा मान लो कि अगर तुम किसी कंपनी में काम कर रहे हो और वो काम तीन लोगों में डिवाइडेड है, आधा काम तुम कर रहे हो, उसके बाद कोई और उसको करेगा, उसके बाद कोई और उसको करेगा, है ना। तो अगर मान लो तुमने कोई बहुत कॉम्प्लिकेटेड फंक्शन लिखा है तो वो फंक्शन कोई बैठ के या तो पूरा कोड समझे तुमसे, है ना, या तो फिर अगर तुम उस पर डॉक्यूमेंटेशन में वहीं कमेंट्स में लिख दो कि भाई ये लाइन ये काम कर रही है, ये लाइन ये काम कर रही है, तो उसके लिए बहुत ईजी हो जाएगा, टू एंड फ्रो कम्युनिकेशन कम से कम हो जाएगा। यहाँ तक समझ में आया? मान लो कंपनी छोड़ दिया तुमने, तुम्हारा काम जो बचा हुआ था वो कोई और आ, कर रहा है, तो वो तो आ, पूरा या तो तुम्हारा पूरा कोड पढ़े समझे ये सब करे, या फिर अगर तुमको वहीं कमेंट्स में अगर उसको दिख जाए कि अच्छा ओके ये काम हो रखा है, या उसको कहीं पे कोई वेबसाइट पे डॉक्यूमेंटेशन मिल जाए कि अच्छा ओके ये काम हो रखा है, इसमें ये चेंजेस करूँगा तो यहाँ पे इफेक्ट होगा, तो उसकी लाइफ ईजी हो जाएगी। वही केस तुम्हारे साथ भी है, अगर तुम उसकी जगह पे होगे तो तुम्हारी लाइफ ईजी हो जाएगी। ठीक, तो यार सबसे पहला होता है डेवलपर टू डेवलपर डॉक्यूमेंटेशन। इसके लिए सबसे पॉपुलर लाइब्रेरी है JSdoc। JSdoc क्या करता है, जो तुम कमेंट्स लिखते हो ना अपने कोड में, उन्हीं कमेंट्स को निकाल के एक वेबसाइट बना देता है which you can easily put it out on GitHub या AWS या कहीं पे भी उसको कर सकते हो। वो एक स्टैटिक वेबसाइट बना के तुमको दे देता है।
कूल। दूसरा होता है यार consumer documentation. Consumer documentation is very important specially for a backend developer, क्योंकि तुमको फ्रंट एंड को अपनी एपीआईज देनी होती है, है ना। या तो अगर तुम मान लो कोई सर्विस प्रोवाइड कर रहे हो, अगर तुम एपीआईज की सर्विस प्रोवाइड कर रहे हो, तो अगर कोई भी थर्ड पार्टी पर्सन, कोई भी इंसान तुम्हारी सर्विस को यूज़ करेगा तो उसके पास कोई डॉक्यूमेंटेशन होना चाहिए ना कि वो कैसी रिक्वेस्ट भेजे, कैसा रिस्पॉन्स आएगा, क्या-क्या स्टेटस कोड हैंडल किए हैं तुमने, उन स्टेटस कोड के करस्पॉन्डिंग क्या-क्या एरर्स हैं। तो वो सब चीज़ आती है तुम्हारी कंज्यूमर डॉक्यूमेंटेशन में। कंज्यूमर डॉक्यूमेंटेशन का सबसे बड़ा एग्जाम्पल है Swagger. ओके, अपन आज ये दोनों चीज़ पढ़ेंगे कि कैसे करते हैं। एक तीसरा होता है, वो होता है यूज़र मैनुअल। यूज़र मैनुअल में ये चीज़ दी जाती है कि तुमने कौन सा आर्किटेक्चर फॉलो किया है, ओके, तुमने कैसे फोल्डर स्ट्रक्चर्स को किया है, इस फोल्डर्स में एग्जैक्टली क्या-क्या होना चाहिए, तुम्हारे ई एस लिंट्स क्या हैं, तुम्हारे आ, किस कोडिंग स्टाइल से तुमने कर रखा है, ओके, तो वो सब चीज़ होनी चाहिए। तुमने यहाँ पे क्लास बेस सब कुछ कर रखा है या तुमने फंक्शन बेस सब कुछ कर रखा है, तुमने मोंगोडीबी यूज़ किया है, पोस्टग्रेस यूज़ किया है, मोंगोडीबी ही क्यों यूज़ किया है, पोस्टग्रेस ही क्यों यूज़ किया है। तुम अगर जितनी भी तुम्हारी स्टैटिक फाइल्स है उसको एस थ्री के ऊपर डाल रहे हो ताकि कोई यहाँ पे एसेट्स के अंदर फाइल्स को ना डाल दे, ओके, तो वो सब चीज़ आती है तुम्हारे यूज़र मैनुअल में। इसके लिए हम लोग मोस्टली कॉन्फ्लुएंस का यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि 80% ऑफ द कंपनीज, पहले भी बता चुका हूँ, जीरा यूज़ करती है और जीरा के साथ ही तुमको कॉन्फ्लुएंस मिलता है। वो सिंपल तुम्हारा Google डॉक की तरह होता है जहाँ पे तुम इमेजेस डाल सकते हो और पूरा प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन कर सकते हो। ये तीनों ही डॉक्यूमेंटेशन अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक, यहाँ तक सबके समझ में आ गया? ओके, आप सबसे पहले पढ़ते हैं यार JSdoc। JSdoc के लिए यार सबसे पहले तो तुमको इसको इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे npm install minus s या minus d jsdoc। Minus d का मतलब है it is just for development purpose only. Okay, मैं मोस्टली इसको माइनस डी पे करता हूँ, माइनस एस पे कर दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे अपन JSdoc install कर लेते हैं। अभी तक हम लोग क्या क्या करते आए हैं, हमेशा जब भी पोस्टग्रेस इंस्टॉल किया है, मोंगो इंस्टॉल किया है, इतनी सारी चीज़ इंस्टॉल की है, तो सबसे पहले हम लोग ने एक फ़ाइल बनाई है ना, जहाँ पे हम लोग उसके सारे सेटिंग्स वगैरह लिखते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले एक फ़ाइल बना देते हैं जिसका नाम रखते हैं अपन jsdoc dot json। इसके अंदर हम लोग उसके सारे आ, वो सेटिंग्स वगैरह लिखेंगे। तो यहाँ पे क्योंकि एक जेसॉन है तो एक ऑब्जेक्ट बनेगा। यहाँ पे सबसे पहले देना होता है सोर्स, सोर्स में हम लोग देंगे कि तुम्हारे कौन कौन से फोल्डर्स या फाइल्स में हम लोग कमेंट्स पढ़ें, है ना? JSdoc किन किन फोल्डर्स या फाइल्स में से कमेंट्स पढ़ सकता है, वहाँ पे हम लोग ये चीज़ देते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले लिखेंगे अपन इंक्लूड इंक्लूड में अपन लिख देते हैं डॉट स्लैश के बाद कुछ भी, कोई भी फ़ाइल हो उसके कमेंट्स पढ़ लो। ओके? अब यहाँ पे हम लोग को पैटर्न देना पड़ेगा तो अपन लिखेंगे इंक्लूड पैटर्न। यहाँ पे हम लोग लिखेंगे डॉट जे एस एक्सटेंशन से जो भी तुम्हारे फाइल्स हैं उन सबके कमेंट्स पढ़ो। अगर तुम यहाँ पे डॉलर लगा दोगे तो इसका मतलब हो जाएगा कि जे एस और जे एस एक्स दोनों ये पढ़ सकता है। ओके? फिर हम लोग ये नहीं चाहते कि तुम्हारा नोड मॉड्यूल्स में से पढ़े, तो हम लोग लिखेंगे एक्सक्लूड पैटर्न। और हम लोग जब इसको रन करेंगे ना तो एक डॉक्स नाम का फोल्डर बनाएँगे जिसके अंदर वो जो स्टैटिक वेबसाइट बनाएगा वो रिसाइड करेगी। ओके? तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे नोड मॉड्यूल्स या फिर डॉक्स, इन दोनों में से भाई मत पढ़ो, कमेंट्स नहीं पढ़ने। ओके? अगर तुम इनके प्लगइन्स यूज़ करना चाहते हो तो यहाँ पे लिखोगे plugins, this is array of strings. यहाँ पे इनके पास खुद ही कई सारे प्लगइन्स होते हैं। फॉर एग्जांपल अगर तुमको मार्कडाउन्स पढ़ना है तो यहाँ पे तुम लिखोगे प्लगइन स्लैश मार्कडाउन। ओके? और फिर अपन देंगे ऑप्शंस। ऑप्शंस में सबसे पहले हम लोग को देना होगा इनकोडिंग। इनकोडिंग पहले भी पढ़ा चुका हूँ। Encoding should should be U T F eight. अगर तुमको रीडमी पढ़ना है तो रीडमी का लिंक तुम यहाँ पे दे दोगे which is dot slash readme dot M D. Okay, फिर मैं यहाँ पे दूँगा डेस्टिनेशन जिसके अंदर ये पूरी स्टैटिक वेबसाइट बनाएगा। तो डेस्टिनेशन में मैं डाल देता हूँ डॉक्स स्लैश। ओके, फिर मैं यहाँ पे देता हूँ कुछ और अपन दे सकते हैं यहाँ पे, जैसे रिकर्सिव होता है, रिकर्सिव को अपन ट्रू कर देते हैं। आ, एक होता है वर्बोस, इसको भी अपन ट्रू कर देते हैं। कूल, तो ये अपनी सेटिंग्स फाइल बन गई। अब इसको रीड करना होगा सब, तो हम लोग सबसे पहले जाएँगे पैकेज जेसन पे। यहाँ पे एक हम लोग बनाते हैं, एक नई स्क्रिप्ट बनाते हैं JSdoc करके। कूल, इसके अंदर हम लोग लिखेंगे कि यार इस फाइल से जो हम लोग ने अभी अभी बनाई है, यहाँ से तुम रीड करके सारे कमेंट्स तुम एक नया डॉक करके फोल्डर बना दो। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा नोड नोड मॉड्यूल्स के अंदर से, नोड मॉड्यूल्स के अंदर से डॉट बिन ओके और इसके अंदर तुम्हारा जे एस डॉक जब फ़ाइल रीड करनी होती है तो हम लोग लगाते हैं minus C J S doc dot JSON okay अब मैं यहाँ पे अगर लिखूँगा N P M run J S doc तो देखो यहाँ पे इसने डॉक्स करके फोल्डर बना दिया, इसके अंदर तुमको पूरी वेबसाइट बन गई। इसने एक index dot H T M L दे दिया let's open it out तो यहाँ पे देखो यार, तुमको इसने एक एम्प्टी टेम्पलेट बना के दे दिया। ओके अब हम लोग यहाँ पे पढ़ते हैं कि कमेंट्स किस तरह से लिखते हैं इसके अंदर। तो एक एग्जाम्पल अपन बना लेते हैं यहाँ पे, J S doc example dot J S, क्योंकि मैंने बोल दिया था कि रूट से ही सारे उठा लो, है ना। तो यहाँ पे मान लो कि तुमने यहाँ पे फंक्शन बनाया हुआ है, फंक्शन मान लो टेस्ट है, जिसके अंदर कुछ ए बी सी पैरामीटर्स आ रहे हैं और तुम एक रिटर्न कर रहे हो ऑब्जेक्ट जिसमें तुमने दे दिया name is A, okay, email is B and your phone is C. Okay, अब ये चीज़ देखो कि अगर मैं इस फंक्शन को यहाँ पे कॉल करने की कोशिश करता हूँ तो देखो यहाँ पे वी एस कोड ने इस फंक्शन को पहले से ही पॉपुलेट कर दिया, मगर यहाँ पे मुझे समझ नहीं आ रहा कि तुम्हारा ए का टाइप क्या है, बी का टाइप क्या है, सी का टाइप क्या है, है ना। वहीं अगर ये जो तुम्हारे कोड एडिटर्स होते हैं ना, ये सब तुम्हारे जे एस डॉक्स के साथ बहुत अच्छा काम करते हैं। तो तुमको जे एस डॉक के लिए स्लैश डबल स्टार एंटर करोगे तो देखो इसने अपने आप ही रीड कर दिया कि यहाँ पे तुम्हारे पास तीन पैरम्स हैं ए बी सी और ये कुछ रिटर्न कर रहा है। सबसे पहली लाइन पे हम लोग लिखते हैं कि इसका डिस्क्रिप्शन क्या है, इस फंक्शन का डिस्क्रिप्शन क्या है। तो this is a function just to test JSDoc. उसके बाद यहाँ पे स्टार का मतलब है कि ये कोई भी टाइप का हो सकता है, parameter A, parameter B and parameter C. तो यहाँ पे इसको हटा के अपन लिख देते हैं स्ट्रिंग, तुम्हारा बी भी लिख देते हैं अपन स्ट्रिंग, या मान लो ये बुलियन है just for an example sake, और सी है तुम्हारा नंबर। ओके, फिर तुम यहाँ पे स्पेस देके इसके भी डिस्क्रिप्शन लिख सकते हो, represents name, this represents email and C represents your phone number. Okay, return क्या कर रहा है? रिटर्न तुम्हारा एक ऑब्जेक्ट कर रहा है और उसके बाद स्पेस देके अगर तुम लिख दोगे an object with name, email and phone number. Cool. अब ये देखो यार, अगर इस कोड के ऊपर भी कोई जाएगा तो उसको बहुत आराम से समझ में आ जाएगी कि अच्छा ये फंक्शन का डिस्क्रिप्शन ये है, इस वजह से ये चीज़ बनी है। मोस्टली केसेस में मैं ये चीज़ करता हूँ कि यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि ये कहाँ कहाँ पे यूज़ हो रहा है, क्योंकि ये बहुत पंगे फंसते हैं कि हम लोग को पता नहीं होता कि यार इस कहाँ कहाँ पे फ्रंट एंड पे यूज़ हो रहा है। तो अगर हम लोग की एप्लीकेशन है जहाँ पे फ्रंट एंड और बैक एंड दोनों हम लोग के पास पे ही है, this is not an open source API, तो हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं कि this is getting used in maybe users page, okay, and in which application and all those things. तो यहाँ पे जितना अच्छा डिस्क्रिप्शन लिखोगे उतना अच्छा होगा, अंडरस्टूड। और अब देखो यहाँ पे जैसे ही मैं टेस्ट कॉल करने की कोशिश करता हूँ तो यहाँ पे देखो मेरे पास डिस्क्रिप्शन आ गया, this function is just to test JSdoc, this is getting used in users page. यहाँ पे मेरे पास पैरामीटर्स का भी आ गया, यहाँ पे मेरे पास पैरामीटर्स का भी डिस्क्रिप्शन आ गया, और यहाँ पे मेरे पास ये चीज़ आ गई कि भाई ए तुम्हारा स्ट्रिंग है, बी तुम्हारा बूलियन है, सी तुम्हारा नंबर है। देख रहे हो, इस तरह से यार तुमने वीएस कोड को ही उठा के इंटेलिजेंट इतना बना दिया कि अगर कोई बंदा तुम्हारे बने बनाए फंक्शन को कॉल कर रहा है तो उसको एग्जैक्टली पता चल जाए कि अच्छा ये फंक्शन किस लिए यूज हुआ है, without even going to that file, without even going to that code, उसको यहीं के यहीं सब कुछ पता चल गया। ओके, पहला फायदा तो ये। दूसरा फायदा, यहाँ पे तुमने ए को स्ट्रिंग बता दिया है, तो ए डॉट करते हो तो यहाँ पे तुमने वीएस कोड को फिर से इंटेलिजेंट बना दिया, ये तुमको स्ट्रिंग के फंक्शंस बता देता है, मेथड्स दे देता है कि ये ये तुम स्ट्रिंग्स के मेथड्स यूज कर सकते हो। ऐसे ही अगर बी बूलियन है तो बी डॉट करोगे तो तुमको बी, अ, बूलियन के दिखा देगा, हालांकि बूलियन का कुछ होता नहीं है। और सी करोगे तो सी के तुम्हारे पास, अ, since it is a number तो ये तुमको नंबर के दे देगा। ओके, तो यहाँ पे तुम वीएस कोड को ही इतना इंटेलिजेंट बना रहे हो to make your life and others life much more simpler. Okay, JSdoc समझ में आ गया?
JS docs में कोई इशू? क्या क्या किया? सबसे पहले एक फ़ाइल बनाई जिसके अंदर हम लोग ने सारे उसके सेटिंग्स दे दिए कि ये रूट से उठाएगा, जेएस एक्सटेंशन से उठाएगा, नोड मॉड्यूल नहीं पड़ेगा, डॉक्स नहीं पड़ेगा, प्लगइन्स में मार्कडाउन रहेगा तुम्हारा। ओके, प्लगइन्स की मोस्ट देख लेना कौन कौन से और प्लगइन्स आते हैं। इसकी इनकोडिंग रहेगी यू टी एफ एट, तुम्हारा डेस्टिनेशन फोल्डर रहेगा डॉक्स, इसने डॉक्स के अंदर एक स्टैटिक वेबसाइट बना के दे दी। ओके, और इसको रन करने के लिए हम लोग ने एक नई स्क्रिप्ट बनाई जे एस डॉक, जो हम लोग ने नोड मॉड्यूल से उठा के माइनस सी के थ्रू ये फाइल रीड करके बता दिया। जे एस डॉक सब समझ में आ गया? ऑसम। अब यार अपन देखते हैं कि Swagger कैसे यूज़ करते हैं। ठीक, तो Swagger में यार कुछ कुछ परेशानियां होती है, जैसे तुमको जेसॉन बनाना पड़ता है या वाई एम एल फाइल बनाओगे तो वो सब तुमको फिर से एक्स्ट्रा कोड लिखना पड़ेगा। तो हम लोग ये चाहते हैं कि यार जैसे हम लोग यहाँ पे कमेंट्स पढ़ के और तुम्हारा सब आ, सारा डॉक्यूमेंटेशन क्रिएट कर दे रहे थे, वैसे ही अपन Swagger के साथ भी करना चाहते हैं। कूल। तो उसके लिए हम लोग दो पैकेजेस यूज़ करते हैं, N P M install minus D, Swagger J S doc and Swagger U I express. दो हम लोग ऐसे पैकेजेस यूज़ करते हैं, इसको इंस्टॉल कर लेते हैं फटाफट। तो हम लोग क्या करते हैं यार कि एक मिडल वेयर बना देते हैं जिसके अंदर तुम्हारा आ, ये Swagger का सारा काम चलेगा। ओके, उसके पहले हम लोग को इसकी सेटिंग्स देनी पड़ेगी। तो यहाँ पे अपन लिख देते हैं Swagger dot JSON. कूल। तो Swagger डॉट जेसॉन में हम लोग इसकी सेटिंग्स दे देते हैं फटाफट से। सबसे पहले तो हम लोग को देना होता है इसके अंदर Swagger डेफिनेशन। Swagger डेफिनेशन में हम लोग लिखेंगे इन्फो, जो तुम्हारी वेबसाइट की इन्फो है, जो तुम्हारी डॉक्यूमेंटेशन वाली वेबसाइट की इन्फो है। यहाँ पे अपन लिखेंगे वर्जन है इसका 1.0.0, टाइटल है इसका <clears throat> Devsnest API docs, description है तुम्हारा, यही डिस्क्रिप्शन डाल देते हैं अपन। कूल। फिर इसमें तुम कांटेक्ट भी दे सकते हो कि आ, किसको कांटेक्ट करो। फॉर एग्जांपल मैंने मैं अपना नाम दे देता हूँ यहाँ पे। ओके, फिर यहाँ पे हम लोग को सर्वर्स देना पड़ता है कि कौन से सर्वर के ये है, ये एरे ऑफ स्ट्रिंग होता है। यहाँ पे मैं लिखूँगा H T T P local host three thousand okay फिर यहाँ पे मैं दूंगा ए पी आईज ए पी आईज में मैं बताऊंगा इसको कि कहाँ से इसको रीड करना है सारे। तो डॉट स्लैश मैं चाहता हूँ सिर्फ राउट्स रीड करे, राउट्स के अंदर कोई भी फाइल का नाम हो डॉट जे एस। ओके, तो ये हम लोग ने Swagger के सारे ऑप्शंस बता दिए कि सिर्फ डॉट स्लैश राउट्स कोई भी फाइल का नाम हो डॉट जे एस रीड करे, इसका लोकल होस्ट थ्री थाउजेंड रहेगा। ओके, और तुम्हारा टाइटल डिस्क्रिप्शन ये सब हो गया। अब हम लोग फटाफट इसका मिडलवेयर बना देते हैं। मिडलवेयर के, के लिए यार क्या करना होता था, मिडलवेयर के लिए हम लोग को उसको ऐप डॉट यूज़ पे डालना होता है, है ना। तो सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे var Swagger J S doc equal to require Swagger J S doc, और दूसरा तुम्हारा हम लोग ने इंस्टॉल किया था Swagger you I express, तो यहाँ पे लिखेंगे अपन Swagger U I equal to require Swagger U I express. उसके बाद हम लोग यहाँ पे ऐप डॉट यूज़ के अंदर, यहाँ पे तुम्हारे सारे राउट्स बने हुए हैं, यहाँ पे ऐप डॉट यूज़ के अंदर हम लोग उसको डालेंगे। उसके पहले उसको ऑप्शंस डाल देते हैं। तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे यहाँ पे Swagger ऑप्शंस पहले उठा लेते हैं जहाँ पे हम लोग ने बनाया हुआ है। तो रिक्वायर यहाँ पे अपन लिख देते हैं dot slash Swagger dot JSON. अब फंक्शन कॉल कर देते हैं अपन जे एस डॉक का, ताकि जे एस डॉक से ही उठा के आ, अपना ये कर ले। तो Swagger docs is equal to Swagger J S doc, इसके अंदर Swagger ऑप्शंस डाल देते हैं अपन। अब तीसरा स्टेप रहेगा बस ऐप डॉट यूज़। मैं चाहता हूँ कि ये स्लैश ए पी आई डॉक के ऊपर जाके तुम्हारा ये काम करे, है ना। Let's move this down. तो यहाँ पे मैं इसको ऑप्शन दूंगा Swagger U I dot serve और Swagger U I dot setup. ये तुम्हारे दो आ, क्या बोलते हैं मिडल वेयर्स रहेंगे। इसके अंदर मैं डाल दूंगा Swagger डॉक्स। ओके, अब अगर मैं इसको रन करता हूँ नोडमॉन से, ओके सॉरी, ये इसके बाद आएगा। कूल। अब इसको मैं अगर रन करूँगा local host three thousand slash A P I docs A P I doc, तो मेरे पास देखो यहाँ पे तुम्हारा ये चीज़ बन के आ गई। ओके, तो यहाँ पे ये रहा टाइटल, ये रहा डिस्क्रिप्शन, ये रहा वर्जन, और इस तरह से तुम्हारा ए पी आईज बन के आ जाती हैं। अब इसमें फटाफट अपन आ, इसके कमेंट्स बना देते हैं। तो मैंने बोला था राउट्स में से कोई भी जेएस फाइल उठा के कर दो, तो लाओ आ, एक अपन ये टेस्ट का ही उठा लेते हैं। तो अपन यहाँ पे ऐसे लिखेंगे एट the rate Swagger करके लिखना पड़ेगा, है ना। फिर यहाँ पे अपन लिखेंगे, सबसे पहले तो यहाँ पे अपन लिखते हैं जो तुम्हारा राउट है टेस्ट, फिर स्पेस देके यहाँ पे अपन लिखेंगे कि कौन सी कॉल है, तो ये गेट की कॉल है। गेट की कॉल का अपन डिस्क्रिप्शन लिखेंगे। डिस्क्रिप्शन में जस्ट अ टेस्ट, ओके। फिर अपन यहाँ पे लिखेंगे रिस्पॉन्सेस। रिस्पॉन्सेस में मैंने 200 हैंडल किया है सिर्फ इसमें, तो 200, 200 में 200 का डिस्क्रिप्शन रहेगा तुम्हारा सक्सेस। ओके, नोड वन तुम्हारा चल रहा है। अब यहाँ पे आके अगर मैं रिफ्रेश करूँगा, यहाँ पे स्पेसिंग का पंगा आ जाता है कई बार।
ओके, यहाँ पे हम लोग ने टेस्ट बना दिया। यहाँ पे स्लैश टेस्ट है तुम्हारा राउट, गेट की कॉल है तुम्हारा, उसका डिस्क्रिप्शन डाल दिया, रिस्पॉन्सेज में 200 और उसका डिस्क्रिप्शन। यहाँ पे आए, यहाँ पे टेस्ट दिखना शुरू हो गया। Let's refresh it once more. यहाँ पे टेस्ट पे आके यहाँ पे ट्राई इट आउट करके तुम उसको एग्जीक्यूट भी कर सकते हो। यहाँ पे देखो एग्जीक्यूट हो गया, यहाँ पे तुम्हारे रिक्वेस्ट यूआरएल आ गया, तुम्हारे पास कर्ल की कमांड आ गई और यहाँ पे तुमको एचटीएमएल मिल गया एज अ रिस्पॉन्स। ओके, यहाँ पे तुम्हारे पास कोड में जो तुमने डाला था कि 200 के अंदर सक्सेसफुल रिस्पॉन्स, ये चीज़ आ गई। ये चीज़ हमेशा याद रखना कि जो तुम एग्जैक्ट रिस्पॉन्स भेज रहे हो वही यहाँ पे लिखो, आ, कुछ और नहीं। अंडरस्टूड? एक जल्दी से अपन आ, एक तुम्हारा पोस्ट की कॉल भी ले लेते हैं। तो यहाँ पे करेंगे at the rate Swagger. Okay, ये राउट है तुम्हारा पासपोर्ट स्लैश रजिस्टर यूज़र का, है ना। ये है तुम्हारी पोस्ट की कॉल, पोस्ट की कॉल का डिस्क्रिप्शन है तुम्हारा, पोस्ट की कॉल का तुम्हारा डिस्क्रिप्शन है यूज टू रजिस्टर यूज़र। यहाँ पे मैंने रिस्पॉन्सेज हैंडल किए हैं, एक तो तुम्हारा 400 है, 400 के डिस्क्रिप्शन में user name is already taken, और मैंने यहाँ पे हैंडल किया है तुम्हारा 201, 201 का डिस्क्रिप्शन है। 201 में अपन ने क्या भेजा है, ये भेजा है, तो इसको उठा के यहाँ पे डाल देते हैं। और अपन ने एक 500 रिस्पॉन्स भेजा है, इसका डिस्क्रिप्शन है unable to create your account, इसको यहाँ पे डाल देते हैं। उसके बाद यार पोस्ट में ना तुम्हारा तुम्हारा रिक्वेस्ट डॉट बॉडी के अंदर जाता है, तुम एक फॉर्म सबमिट करते हो है ना, तो ये फॉर्म तुमको वहीं के वहीं बना के दे देता है ताकि तुम वहीं के वहीं टेस्ट कर सको। ओके, तो सबसे पहले तो हम लोग को लिखना पड़ेगा यहाँ पे प्रोड्यूसेस, ये प्रोड्यूस कर रहा है तुम्हारा एप्लीकेशन स्लैश जेसोन, और यहाँ पे अपन पैरामीटर्स के अंदर देते हैं कि फॉर्म इसको कैसे बनाना है।
यहाँ पे सबसे पहले नेम देंगे तुम्हारे लेबल का। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा यूज़र नेम फिर यहाँ पे देना होगा इन फॉर्म डेटा क्योंकि ये फॉर्म है ना तो यहाँ पे फॉर्म डेटा लेंगे अपन। ऐसे ही रिक्वायर्ड इज़ ट्रू ये तुम्हारे इनपुट टैग के एट्रीब्यूट्स हैं ओके और इसका टाइप रहेगा तुम्हारा स्ट्रिंग का। ऐसे ही और भी बना देते हैं। एक तो यूज़र नेम है, एक ईमेल है,
You don't have an email account set up yet. Just launch the mail app.
एक ईमेल है
It will guide you through the setup.
और एक पासवर्ड है। ओके आ, इसको फटाफट अपन फॉर्मेट कर देते हैं एक बार को ये देखने के लिए कि सब सही है या नहीं है स्पेसिंग वगैरह। स्पेसिंग सही दिख रही है। ओके आ, अब अपन यहाँ पे आते हैं इसको रिफ़्रेश करते हैं। तो यहाँ पे देखो तुम्हारे पास पोस्ट की भी कॉल आ गई रजिस्टर यूज़र की। ओके रजिस्टर यूज़र की कॉल आ गई। यहाँ पे तुम्हारे पास फॉर्म बन के आ गया user name email and password का। इसको ट्राई इट आउट कर सकते हैं अपन यहाँ से। यूज़र नेम में अपन डाल देते हैं testing three two one test at the rate work dot com और पासवर्ड में टेस्टिंग ऐसे कुछ डाल देते हैं, ठीक? यहाँ पे अपन इसको एग्जीक्यूट करते हैं तो देखो यहाँ पे तुम्हारे पास रिस्पॉन्स आ गया, ओके? यहाँ पे मेरे पास सारे कोड्स आ गए, यहाँ पे रिस्पॉन्स आ गया, रिस्पॉन्स हेडर्स आ गए और तुम्हारे पास रिक्वेस्ट यूआरएल आ गया। कूल है? तो यहाँ पे तुम्हारी दो गेट की कॉल, एक पोस्ट की कॉल हो गई। ऐसे ही पुट की कॉल और बाकी सारी कॉल्स भी तुम इसी तरह से लिख सकते हो। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है स्पेशली, और यही सेम चीज़ उठा के, क्योंकि हम लोग ने इसको एक एपीआई के ऊपर ही डाल दिया है, तो कोई भी बंदा जो फ्रंट एंड का है वो यहाँ पे आएगा। अगर उसको रजिस्टर यूज़र तुमने एक नई एपीआई बनाई है तो यहाँ पे उसको वो डाल के चेक कर सकता है, और तुम भी यहाँ पे डाल के टेस्ट कर सकते हो कि एवरीथिंग इज़ वर्किंग और not, okay, without having a front end.
कूल। तो आज हम लोग ने क्या क्या पढ़ा? आज हम लोग ने दो चीज़ पढ़ी। हम लोग ने एक तो JSdoc पढ़ा, जिसके लिए हम लोग ने पैकेज डॉट जेसन के अंदर यहाँ पे एक फ़ाइल बनाई JSdoc dot JSON, जिसके अंदर उसकी सारी सेटिंग है। JSdoc dot JSON के अंदर हम लोग ने बता दिया कि स्लैश डॉट स्लैश के बाद कुछ भी उठा लो, डॉट जे एस एक्सटेंशन होनी चाहिए, नोड मॉड्यूल्स और डॉक्स छोड़ देना। प्लगइन्स इस तरह से डालते हैं, इनकोडिंग उसकी यू टी एफ एट रहेगी, डेस्टिनेशन उसका डॉक स्लैश होगा, और उसके बाद हम लोग ने N P M run J S doc चला दिया था, तो हम लोग को JSdoc के सारे डॉक्यूमेंटेशंस मिल गए थे। उसके बाद हम लोग ने ऐसे ही Swagger के साथ किया। Swagger की हम लोग ने ये फाइल बना दी। यहाँ पे मैंने बोला A P I is very important. A P I तुम्हारा एक तो Swagger डेफिनेशन रहेगी, एक ए पी आई रहेगा। तो मैंने बोला कि स्लैश राउट्स के बाद कोई भी जे एस की फाइल उठा लो। उसके लिए हम लोग ने यहाँ पे दो मॉड्यूल्स यूज़ किए, कौन कौन से? एक तो तुम्हारा Swagger JSdoc, एक तुम्हारा Swagger UI Express, और उसका हम लोग ने एक मिडलवेयर बना दिया इस तरह से। ओके, फिर हम लोग ने कमेंट्स किए इस तरह से, एट द रेट Swagger करके लिखेंगे। फिर सबसे पहले तुम्हारे राउट का नाम, कोलन किस टाइप का है, गेट पोस्ट पुट डिलीट, उसका डिस्क्रिप्शन, रिस्पॉन्सेस कौन कौन से हैंडल कर रहे हो, और अगर तुमको फॉर्म बनाना है तो इस तरीके से पैरामीटर्स के अंदर तुम ये सब डाल दोगे। Cool, understood, everything is totally understood और नॉट? ऑसम। तो यार आज की सभा में बस इतना ही था। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट सभा में। Okay, bye, thank you.